आपने कभी किसी को मर के जिंदा होते हुए देखा है? नहीं ना, अंडरटेकर के अलावा। और अगर देखोगे तो डर तो जाओगे ना ज़रूर, ऑब्वियसली कोई भी नॉर्मल इंसान डरेगा। लेकिन हिंदी सीरियल्स में ऐसा नहीं होता, चाहे वो 200 एपिसोड बाद हो या 800 एपिसोड बाद, लेकिन वो जिंदा ज़रूर होता है। हिंदी सीरियल्स में अगर कोई इंसान मर के जिंदा ना हो तो वो एक इंसल्ट है। तो क्या चल रहा है, सब खैरियत? आज हम बात करेंगे हिंदी सीरियल्स की स्टुपिडिटी के बारे में। क्या क्या क्या? हीरो लव्स हीरोइन, शादी कर लेता है उससे, फिर डिवोर्स, फिर उसकी बहन से शादी करता है, फिर वापस डिवोर्स, फिर वापस हीरोइन से शादी करता है, फिर अगर शो कंटिन्यू होता है, टीआरपी अगर हाई रहता है तो फिर से डिवोर्स। शो का नाम साथ निभाना साथिया है, लेकिन साथिया को आप कभी देखोगे नहीं क्योंकि उसको तो काम रहता है, वो बिजनेस के लिए चले जाता है। तो शो में चलता क्या है? गोपी कोकिला, कोकिला गोपी, गोपी कोकिला, कोकिला कोमा। दो बहनों को दो बेटे हुए और वो दोनों बेटे सेम दिखते हैं। क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? साथ निभाना साथिया देखो, पता चल जाएगा। कोई तो इनको ट्विंस का कॉन्सेप्ट समझाओ यार। कैरेक्टर को वापस लाने के लिए कुछ भी करोगे क्या? कोकिला की आवाज़ सुन लो बस, 3 दिन तक नींद नहीं आएगी और नींद आने के बाद से बुरे सपने शुरू। और कोकिला रखा है उनका नाम। कौन रखता है नाम कोकिला? पागल है क्या? दिमाग खराब है क्या? बेवकूफ़ बना रहे हो क्या? हमेशा एक विलन रहता है जो हीरो के घर के पीछे रहता है और हीरो वो घर हारने के बाद उसी घर में नौकर बनने का ट्राई करता है। क्यों क्यों? एक्सपेंसिव ज्वेलरी, फ्रेश मेकअप और फैंसी साड़ी। अच्छा, आप शादी में गई रहोगी ना? नहीं, मैं तो अभी उठी हूँ। इमॉर्टैलिटी का कॉन्सेप्ट हिंदी सीरियल से ही तो आया है। सब सुपर हीरो मूवीज में आप देखो इमॉर्टैलिटी रहता है, इसमें बहुत जन्मों से चल रहा है। अगर आप डेली सोप में हो तो आप इमॉर्टल हो, गारंटी है। बॉस, अगर दिया बुझ जाए या मंगलसूत्र टूट जाए ना तो बस खत्म, स्टोरी खत्म। जाओ हॉस्पिटल, किधर भी फोन मत करो, कुछ भी मत करो, डायरेक्ट हॉस्पिटल जाओ, अपना पति तुम वहीं पाओगे। हर टीवी शो की सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर रहती है सास, क्योंकि वो कोई मौका नहीं छोड़ेगी अपने बहू को नीचा दिखाने के लिए। ये तो है जो गैस बर्नर ऑन रख देती है ताकि बहू जलकर राख हो जाए, या ऑयल गिरा दे सीढ़ियों पे ताकि बहू स्लिप होके हड्डियां तोड़ दे अपनी, या दूध में जहर मिला के पिला दे बहू को बहुत प्यार से, तब बहुत प्यार आता है। बहू तो कोई डाउट के बिना वो दूध पीती है। बहू जो पूरे डेडिकेशन के साथ बादाम का दूध लेके जाती है अपनी सासू माँ के लिए, लेकिन थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा हर्ट हो जाती है जब उन्हें पता चलता है कि बर्नर से उन्हें जलाने की कोशिश की गई। अगर सास सॉरी बोल दे तो बहू सातवें आसमान पे, नेक्स्ट डे वापस दूध लेके जाएगी, सेम रूटीन। एक हीरो जो वो हीरोइन को हेट करता है और फिर उससे शादी करना चाहता है, और फिर उसका एंडलेस स्ट्रगल शुरू होता है अपने परिवार को मनाने के लिए कि हाँ भाई ये हीरोइन है और मुझे शादी करनी है और मान जाओ, एक्टर्स ही हो तुम लोग। और एक फादर इन लॉ जिनका दो ही काम होता है, बहू की सपोर्ट करना और सास से डरना, बस।
और नाजायज़ औलाद के बिना तो ये स्टोरी कंप्लीट ही नहीं होती। जानते हो मेरा बाप कौन है? मैं भी नहीं जानता। शगुन सुसाइड करती है, इशिता खुद को ब्लेम करती है, तो इशिता में शगुन का ही भूत आ जाता है। इशिता सबको परेशान करती है शगुन बन के, और फिर थोड़े दिन के बाद इशिता शगुन को मिलती है, तब पता चलता है कि एक्चुअली शगुन जिंदा है और इशिता एक्टिंग कर रही थी क्योंकि इशिता के पति की जान खतरे में थी और कोई और तरीका तो था नहीं जानने का। ये रिश्ता क्या कहलाता है? अनरियलिस्टिकली रिच परिवार के कोई प्रॉब्लम्स नहीं है तो वो खुद के प्रॉब्लम्स बनाते हैं। जैसे कि अक्षरा पहली बार कुक करती है, नैतिक ट्रैफिक में फंस जाता है, उनका बच्चे की स्कूल बस छूट जाती है, उनके नौकर को शादी करनी है और मुझे कहीं जाके अपना सिर फोड़ना है। आउट ऑफ वर्ल्ड प्रॉब्लम्स है। वाह। एक शो आता है जोधा अकबर, जहाँ पे एक बुरी आत्मा अकबर से शादी करना चाहती है। शायद वो बुरी आत्मा ने आके ही एकता कपूर को कहा था कि मैं भी थी, मुझे भी दिखाओ अपने शो में। बस भाई, अगर मैंने और रिसर्च किया तो डिप्रेशन के चांसेस है। आज के लिए इतना ही, बस बस करो, बस करो कमीनो, बस करो। Thank you so much for watching. यार सब्सक्राइब करो, जितने सब्सक्राइबर्स उतना अच्छा है। New watchers please subscribe.